Welcome to Gaurav ITI classes. नमस्कार दोस्तों, मैं Gaurav सर आप सभी का Gaurav ITI classes में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, आज हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं एम्प्लॉयबिलिटी स्किल, और ये employability skill ITI second year के लिए आप 2024 में जो एग्जाम देने वाले हैं आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये निमी के द्वारा जो प्रोवाइड किया जाता है क्वेश्चन, उसी का क्वेश्चन है ये। इससे पहले हम आठ क्लास ऑलरेडी कर चुके हैं, आज ये हमारा नौवां क्लास है। इससे पहले हम अस्सी क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल में जाकर के प्लेलिस्ट से आप सारा का सारा वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। और आज हम दस क्वेश्चन करने वाले हैं, यानी कि अस्सी से नब्बे तक के क्वेश्चन आज हम करने वाले हैं। तो आप सभी वीडियो को पहले से ही लाइक करके आप एकदम ध्यान से देखते चलिए, क्योंकि अगर आप एक बार कम से कम क्वेश्चन देख लेंगे, अगर बार बार रिवाइज नहीं भी करेंगे तो भी अगर एक बार सिर्फ देख लेते हैं तो आप पास हो जाएंगे, ठीक है। इतना कोई बहुत ही ज़्यादा भारी नहीं है, कोई डिफिकल्ट नहीं है, बहुत ही आसान है अगर आप एक बार ढंग से देख ले तो, ठीक है। चलिए हम चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ। देखिए, आज हम क्वेश्चन करने से पहले जो हम कल पढ़े थे उसका फटाफट रिवीजन कर लेते हैं। इसमें कुछ ज़्यादा बताएंगे नहीं, फटाफट क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन आंसर करते रहेंगे। और अस्सी नंबर जो है हमारा अस्सी नंबर तक है, इसको हम सीधे आंसर बताते चलेंगे, फिर अस्सी से नब्बे तक हम बढ़िया से उसको डिटेल में डिस्कस करते रहेंगे, ठीक है। तो ये हमारा पहला क्वेश्चन कर रहा है इकहत्तर number, dash the computer every day after use, यानी कि कंप्यूटर यूज करने के बाद प्रत्येक दिन क्या करना चाहिए, टर्न ऑफ कर देना चाहिए, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है। अगला क्वेश्चन कर रहा है hobbies dash to activity that we dash in your leisure time, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रेफर्स एंड डू, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है। यहाँ क्या कह रहा है, यहाँ कह रहा है gardening, reading, collecting stamps, singing dash some examples of hobbies, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आर, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है। The Jog falls in the second dash waterfall in India, तो ये हो जाएगा सेकेंड हाईएस्ट, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है, सेकेंड हाईएस्ट वाटरफॉल। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन कर रहा है the world's dash beach in along the Bay of Bengal in Tamil Nadu, तो ये हो जाएगा लॉन्गेस्ट, यानी कि जो वर्ल्ड का है, दुनिया का सबसे लंबा जो बीच है वो हमारे पास बे ऑफ बंगाल यानी तमिलनाडु में है, जो कि ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कर रहा है one of the seven dash of the modern worlds in locate in Agra in Uttar Pradesh, तो ये हो जाएगा वंडर्स, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है। इससे पहले वाले हम क्लास में इसको डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं, आप पहले वाला क्लास जरूर देख लीजिएगा, इसको देखने के बाद ही सही। Dash mountains trekking, suffering and scuba diving dash called adventures, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्लाइंबिंग एंड आर, तो क्लाइंबिंग और आर ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन कर रहा है adventures dash risk and are dash to people who undertake them, तो यहाँ हो जाएगा इन्वॉल्व एंड एक्साइटिंग, तो इसका right answer option number C में दिख रहा है, इन्वॉल्व एंड एक्साइटिंग, तो सी इसका राइट हो जाएगा। अस्सी नंबर क्वेश्चन कर रहा है Many people dash water sports dash surfing scuba diving in the ocean apart from fishing, यानी फिशिंग करने के अलावा भी ढेर सारे काम करते हैं, तो वही इसको सेंटेंस को आपको पूरा करना है। तो ये हो जाएगा इंजॉय एंड लाइक, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है, इंजॉय एंड लाइक। अस्सी नंबर का क्वेश्चन कर रहा है there dash famous mountains dash beaches in India, यानी कि बहुत सारे जो प्रसिद्ध जो पर्वत यानी कि माउंटेन यानी पहाड़ है और जो बीच है वो इंडिया में है, इसलिए यहाँ पे आर एंड आर और एंड का प्रयोग हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है। There are famous mountain and beaches in India, जो कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ये हमारा कल का क्वेश्चन था। आज हम चलते हैं आज के, सॉरी ये तो दो बार आ गया, ठीक है। और आज चलते हैं हम जो अभी हम करने वाले हैं इक्यासी से लेकर के नब्बे तक, ठीक है। इसको हम देख लेते हैं, इसको डिटेल्स में देखेंगे। देखिए पहला क्वेश्चन कर रहा है Fuji dash an active volcano about hundred kilometre south east dash Tokyo, यानी कि फ्यूजी एक सक्रिय ज्वालामुखी है जो तिब्बत से सौ किलोमीटर साउथ वेस्ट में स्थित है। तो यही सेंटेंस को आपको पूरा करना है, तो चलिए पूरा कर लेते हैं। तो फ्यूजी एक एक्टिव वॉल्केनो है, तो वॉल्केनो एक ही है, इसलिए हम यहाँ पे आर का प्रयोग ना करके इज का प्रयोग करेंगे। तो Fuji is an active volcano about hundred, hundred kilometres south west of Tokyo, तो ऑफ आपका ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है, तो ये इसका right answer option number C हो जाएगा, इज और ऑफ। चलिए ये इंग्लिश ग्रामर का क्वेश्चन है, इसलिए जो हिंदी मीडियम से होंगे उनको इसमें थोड़ी सी परेशानी हो सकती है। आप चिंता ना करें, जो भी इंग्लिश ग्रामर का क्वेश्चन है उसे कम से कम आप दो बार तीन बार अगर आप वीडियो देख लेते हैं तो आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं रहेगा और एग्जाम में किसी भी प्रकार का कोई चेंज नहीं होगा। जिस तरह से हम क्वेश्चन करवा रहे हैं आप ध्यान से सीधा से पढ़िए, कोई भी चेंज नहीं होगा और एग्जाम में आप बढ़िया नंबर ले सकते हैं। और आपको फिर से बता देते हैं, अगर आपको pdf चाहिए, अगर आपको pdf चाहिए तो Gaurav ITI ClassesA जो कि आपका चैनल का नाम है, यही आपका टेलीग्राम ग्रुप का भी नाम है, वहाँ पे ज्वाइन होकर करके सारा का सारा pdf आप ले सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बेरासी नंबर का है the white cliffs of Dover dash on the coastline dash England. तो इसका भी आप यही इंग्लिश ग्रामर का क्वेश्चन है, तो इसको आप पूरा करेंगे सेंटेंस को। द वाइट क्लिप्स, क्लिप्स यानी एक से अधिक है, इसलिए यहाँ पे इज का प्रयोग ना करके हम आर का प्रयोग करेंगे, ठीक है, जो बी सी में दिख रहा है, सॉरी ए और सी में दिख रहा है। The white cliffs of Dover are one the, one the coastline of England, तो यहाँ पे ऑफ ऑप्शन नंबर ए में ही दिख रहा है, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे आर और ऑफ इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कर रहा है एवरेस्ट, एक second, Everest the dash peak in the world in Tibet. तो यहाँ पे जो है एक ही बात कर रहा है, यानी कि एवरेस्ट का बात कर रहा है, इसलिए यहाँ पे इज का प्रयोग होगा, तो इज इन तिब्बत यहाँ पे इज हो जाएगा। और एवरेस्ट द हाईएस्ट, यहाँ पे जो यानी कि एवरेस्ट जो है ऊंचा होता है, तो इसलिए ऊंचा के लिए हम प्रयोग करते हैं हाईएस्ट, तो आपको हाईएस्ट और इज दिख रहा है ऑप्शन नंबर सी में, तो इसलिए इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। Everest the highest peak in the world is in Tibet, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है, jumping dash a great height will connected dash a large elastic cord is called bungee jumping. यानी बंगी जंपिंग आप लोग देखे होंगे फिल्म में ही सही, लेकिन आप लोग ये देखे होंगे कि एक पैर में एक रस्सी बंधा होता है और ऊपर की पहाड़ पर से उसे यानी नीचे कूदा दिया जाता है और नीचे में वो फिर झूलता रहता है उल्टा होकर के, तो वही होता है बंगी जंपिंग। तो बंगी जंपिंग में जो है एक इलास्टिक यानी कि कह सकते हैं प्लास्टिक का एक जो है रस्सी लगा होता है, जिस वजह से वो नीचे नहीं गिर पाता है, ठीक है। तो बंगी जंपिंग, यहाँ पे बग्गी जंपिंग इसका नाम है। तो जंपिंग डैश एक ग्रेट हाइट यानी कि वो बहुत ही ऊंचाई से कूदता है और वो एक कनेक्ट रहता है एक इलास्टिक कॉर्ड से। तो यही सेंटेंस को आपको पूरा करना। यहाँ दे रहा है जंपिंग, तो जंपिंग मतलब कूदना, तो कहीं से कूदना है तो से के लिए हम फ्रॉम का प्रयोग करते हैं। तो jumping from a great height will connected to a large elastic cord, तो यहाँ पे हो जाएगा टू और यहाँ पे हो जाएगा फ्रॉम। तो आपको फ्रॉम और टू दिख रहा है ऑप्शन नंबर सी में, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा from and to. Next question कर रहा है I will arrange dash the tickets dash Pune, यानी कि मैंने पुणे जाने के लिए, पूना जाने के लिए मैंने टिकट अरेंज कर लिया, यानी टिकट का जुगाड़ कर लिया है। तो I will arrange for the ticket, for the ticket to Pune, तो ये इसका फोर और टू ऑप्शन नंबर ए में ही दिख रहा है, तो इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, फोर और टू, ठीक है, पचासी का आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कर रहा है adventures sports dash be bungee be jumping dash great high diving deep dash the sea और फ्लाइंग डैश द एयर. यहाँ पे इसमें ढेर सारा रिक्त स्थान दिया गया है, आप इसको ध्यान से देखिए, हम करते हैं इसको पूरा। देखिए एडवेंचर यानी जानते हैं कि एडवेंचर वही होता है जो साहसिक काम करता है, यानी कि जो एक रियल लाइफ मतलब एक तरह से कह सकते हैं कि सामान्य लाइफ से अलग होता है, ठीक है। तो adventures sports can be use यानी यूज करते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा can, can be use jumping यानी कि कूदने के लिए यूज करते हैं, can be use jumping into great height यानी कि ग्रेट हाइट से कूदते हैं, तो यहाँ पे इनटू हो जाएगा, ठीक है, इनटू ग्रेट हाइट। तो आपको कैन और इनटू, कैन सब में दिख रहा है और इनटू, एक सेकेंड, इनटू या फोर जंपिंग ग्रेट हाइट यानी ग्रेट हाइट से कूदते हैं, तो यहाँ इनटू नहीं फ्रॉम हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे फ्रॉम हो जाएगा, यानी adventure sports can be jumping from great height diving deep into the sea यानी कि सी के अंदर में अंदर जाकर के वो ड्राइविंग करते हैं यानी उसमें तैरते हैं, of flying in the air यानी कि हवा में उड़ते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा कैन फ्रॉम इनटू और इन, तो can from into in, option number B में दिख रहा है कैन फ्रॉम इनटू और इन, इसलिए इसका right answer option number B हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है dash employee to ask question dash a team atmosphere. Atmosphere से मतलब है यहाँ का वातावरण, ठीक है। यहाँ पे क्या करना चाहिए कि एक एम्प्लॉय जो कि टीम के एटमॉस्फेयर में जो क्वेश्चन पूछ सके, यानी कि अपने परिवेश को एक बेहतर बना सके, एक अच्छा यानी एक कैसा कह सकते हैं कि एक सुपरवाइजर या एक एम्प्लॉय के बीच में एक अच्छा संबंध बन सके। तो यहाँ होता है डैश एम्प्लॉय, यानी कि एम्प्लॉय को इनकरेज, यानी कि इनकरेज करना चाहिए, यानी कि उसे उत्साहित करना चाहिए, ठीक है। तो encourage employee to ask question develop a team atmosphere, यानी कि ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है सही है, ठीक है। ये क्या कर रहा है कि अगर आप किसी एम्प्लॉय के हौसले को, यानी कि आप अगर उसके हौसले को बढ़ाते हैं तो क्या होता है, उसके अंदर डेवलप होता है एक अच्छे टीम, यानी कि एक बढ़िया टीम डेवलप हो जाएगा। अगर आप एम्प्लॉय के साथ एक बेहतर व्यवहार करेंगे, बढ़िया व्यवहार करेंगे, तो एक अच्छा टीम डेवलप होगा। इसलिए इसका right answer option number B जो है एकदम सही है। इसके बाद कर रहा है rearrange the jumbled word to identify the correct option, यानी कि ये है to process communication way is a, इन शब्द को एक सेंटेंस बनाने के लिए सीरीज में लाइए। देखिए यहाँ पे कहने का तात्पर्य है कि कम्युनिकेशन यानी कि बातचीत यानी संचार एक दो दिशीय प्रक्रिया है, क्योंकि संचार में हम बोलते हैं, आप फिर सुनते हैं, फिर आप हमें बोलते हैं, फिर हम सुनते हैं, इस तरह से सुनते हैं। तो ये दो दिशीय प्रक्रिया है, तो इसको हम इंग्लिश में कहते हैं communication is a two way process. तो कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन नहीं है, कम्युनिकेशन ये भी नहीं है, communication is a two way process. तो ऑप्शन नंबर बी जो है ये एकदम सही हो जाएगा, यानी communication is a two way process, यानी कम्युनिकेशन एक दो दिशीय प्रक्रिया है, ठीक है। ये कह रहा है dash people's body language and how they dash when they talk over the phone, यानी कि कोई व्यक्ति जब फ़ोन पे बात करता है तो आप उसको एक तरह से कहिए कि आप उसे ऑब्जर्व करिए, ठीक है। तो ऑब्जर्व करने के लिए देखिए ऑब्जर्व पीपल यानी उसको देखिए, उसको समझिए। ऑब्जर्व पीपल बॉडी लैंग्वेज यानी कि उसके हाथ पैर के भाषा से body language and how they dash when they talk over the phone, यानी कि जब वो फ़ोन पे बात करते हैं तो यहाँ पे स्पीक हो जाएगा, यानी यहाँ पे हो जाएगा स्पीक और यहाँ पे हो जाएगा ऑब्जर्व, ठीक है। तो पीपल को ऑब्जर्व करिए जब वो बात कर रहे होते हैं तो, ठीक है, क्योंकि उसके बाद बीच में तो टोकना नहीं चाहिए, इंसर्ट इंसर्ट ये सब नहीं है, यानी कि उसको बीच में जा करके टोकना नहीं है, बस उसके बातों को ऑब्जर्व करना है, यानी कि वो बोलते समय किस तरह उसका बॉडी लैंग्वेज है या फिर वो आपसे बात कर रहा है उस समय किस तरह से बॉडी लैंग्वेज है, तो उसको ऑब्जर्व करना है। तो observe people body language and how they speak when they talk over the phone. तो इसका ऑब्जर्व और स्पीक जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है, यानी कि इसका बी सही हो जाएगा। चलिए आज के लास्ट क्वेश्चन तरफ चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन है, every time you dash an email try to dash something from it, यानी कि जब आप ईमेल देखते हैं तो हमेशा कुछ सीखते हैं, यानी कि ये पूरा सेंटेंस का मतलब यही है। और सेंटेंस में आपको रिक्त स्थान दिया गया, आप रिक्त स्थान में इसको पूरा करिए। देखिए, जब आप ईमेल देखते हैं तो सबसे पहले ईमेल को सीखते हैं या फिर देखते हैं? सबसे पहले आप ईमेल को देखते हैं और देखने के बाद फिर उससे कुछ सीखते हैं। सीखते हैं मतलब है उसको समझते हैं, ठीक है। तो every time you see an email, यानी कि ईमेल को पहले आप देखते हैं, उसके बाद ईमेल ट्राई टू लर्न, यानी कि सीखने की कोशिश करते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी हमारे हिसाब से सही होना चाहिए, ठीक है। सी एंड लर्न, यानी कि every time you see an email try to learn something from it, यानी कि उनसे कुछ सीखने का प्रयास करते हैं। तो पहले देखते हैं और फिर सीखते हैं। ये आज का लास्ट क्वेश्चन था, ठीक है। आशा करते हैं आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। और कल के क्लास में हम एक क्वेश्चन दिए थे आप लोग को, चलिए उसको देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन ये था, प्रकाश वर्ष मात्रक है, यानी प्रकाश वर्ष किस चीज़ का मात्रक है। तो देखिए हम यहाँ पे बोले थे कि अगर जो भी पाँच यानी कि टॉप फाइव में जो भी सही आंसर देगा उसका हम यहाँ पे नाम लाएंगे या फिर लिख के लाएंगे, लेकिन कोई ऐसा नहीं था जो कि इसका राइट आंसर दे सके, कोई भी सही आंसर नहीं दिया, तो इसलिए मैं ही दे देता हूँ। देखिए प्रकाश वर्ष किस चीज़ का मात्रक है, तो प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक है, यानी प्रकाश वर्ष लगा है तो इसलिए समय नहीं होगा, समय मत समझ लीजिएगा, प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक है, ठीक है। और आज के लिए आप लोग के लिए ये क्वेश्चन देते हैं, मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि यानी ग्लैंड जो है वो कौन सा है? ऑप्शन ए में है अग्नाशय, बी अमाशय, सी थायराइड और ऑप्शन नंबर डी यकृत। तो आप सभी को इनमें से कौन सा सही आंसर होगा, आप सभी इसका कमेंट में आंसर जरूर दीजिएगा ताकि हम कल आपके टॉप फाइव का नाम यहाँ पे बता सकें। तो आशा करते हैं आज का ये क्वेश्चन जो है आपको पसंद आया होगा। आज का क्लास आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप चाहे ना चाहे मैं बता रहा हूँ कि ये इंपॉर्टेंट है। अगर आप एग्जाम देंगे तो फिर आपको पता चलेगा कि ये कितना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और फिर बता देते हैं, अगर आपको pdf चाहिए तो आप pdf ले सकते हैं, Gaurav ITI ClassesA नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, वहाँ से जुड़ करके और इसको बार बार रिवीजन करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।